स्वागत है आपका Renu's Food Junction में। तो कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे। चलिए आज बनाते हैं एकदम खस्ता चटपटा सा ये नमकीन। इसे बनाने के लिए ले लिया है एक कटोरी गेहूं का आटा, डाल दिया इसमें स्वाद के अनुसार नमक, थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर। अब डाल देते हैं इसमें एक चम्मच भर के ये जीरा। इसमें हमें सभी सूखे मसाले मिक्स करने हैं अभी, तो डाल देंगे ये एक चम्मच अजवाइन भी हाथ से रगड़ करके, और थोड़ी सी कसूरी मेथी, इसे भी हाथ से रगड़ कर डालेंगे। इस तरीके से डालने से ये अजवाइन और कसूरी मेथी का फ्लेवर और भी उभर कर आता है। अब डाल देते हैं इसमें थोड़ा सा ही तिल। तिल इसमें ऑप्शनल है, ना हो तो ना भी डालें। और थोड़ा सा ही डाल देंगे इसमें आमचूर का पाउडर। सभी चीज़ों को हाथ से अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। पहले हमें इन सभी चीज़ों को हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेना है और उसके बाद हम इसमें डालेंगे तीन से चार चम्मच ऑयल। आप ऑयल या घी कुछ भी डाल सकते हैं इस समय। और जैसे हम किसी भी खस्ता रेसिपी के लिए मोइन लगाते हैं, उसी तरीके से इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है आटे में ऑयल और सभी मसालों को। और उसके बाद इसमें बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा सा पानी डालते हुए हम इसका मीडियम हार्ड सा डो गूँथ लेंगे। तो ये जो हम डो लगा रहे हैं ना, तो ये बहुत ज़्यादा नर्म होना चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा हार्ड, मीडियम सा हमें डो इसका गूँथ लेना है। अब ले लेते हैं इसकी एक लोई। बिल्कुल इतने आटे से मैं तीन लोई बनाऊंगी, तो मैंने ले ली है पहली लोई तोड़ करके, और चकले पर डालकर इसे हम पतला सा बेल लेंगे, जितना बड़ा आप इसे बेल सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा पतला नहीं, जैसे कि रोटी बनानी हो उससे हल्की सी मोटी होनी चाहिए, इतना हमें इसे बेल लेना है। तो बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है और बहुत पतला भी नहीं करना है, तो रोटी से हल्की सी मोटी हो इतना बेल लेंगे इसे हम। तो पूरी तरीके से इसे बेल लेने के बाद अब हम इसमें लगा देंगे एक चम्मच घी। तो इस समय हमें ऑयल नहीं लेना है, घी ही लेना है। तो एक चम्मच घी डाल देते हैं इसके ऊपर हम अच्छे से फैला करके, बिल्कुल हाथ से हम सही तरीके से इसे फैला देंगे। और घी फैलाने के बाद लेंगे हम सूखा आटा थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा, दो तीन चुटकी हमें इसमें आटा डाल देना है। और आटे को हल्का हल्का सा फैलाने के बाद अब हम इसे इस तरीके से फोल्ड करेंगे। तो जैसे भी आप खस्ता या नमकीन कुछ बनाती हूँ, एक बार इस तरीके से बना करके देखिए, बहुत ही चटपटे, बहुत ही खस्ता सा नमकीन ये बनता है। इसमें डाले हैं हमने सारे मसाले जो कि इसे एकदम चटपटा सा स्वाद देता है। और इस तरीके से जब आप इसे फोल्ड करके बनाते हैं तो एकदम परतों में, परतों वाली ये khasta nimki हमारी बन करके रेडी होती है। तो इसी तरीके से बार-बार हम इसे फोल्ड करेंगे, थोड़ा सा घी लगाएंगे, थोड़ा सा आटा डालेंगे और फोल्ड करते जाएंगे। तो इस तरीके से जब हम फोल्ड करते हैं तो एक एक परत खुल करके आती है अच्छे से और एकदम परतदार खस्ता सी नमकीन ये बनती है।
तो मैंने फोल्ड कर लिया इसे पूरी तरीके से। अब जो किनारे से आटा है थोड़ा थोड़ा सा, उसे हम साइड से हटा देंगे इस तरीके से चाकू से काट करके। और ये जो पूरा हमने फोल्ड करके रखा है, इसे चाकू से ही काट लेंगे पतले लंबे स्ट्राइप में, बिल्कुल इस तरीके से। तो पतले लंबे टुकड़ों में काट लेते हैं हम इसे चाकू से। और पूरा जब ये कट जाएगा इस तरीके से तो एक एक ये कटा हुआ टुकड़ा हमें लेकर बिल्कुल हल्के हाथ से बेलन चला लेना है, बिल्कुल इसी तरीके से लंबाई में ही, जैसे कि हमने इसे काटा है। तो बहुत ज़्यादा दबा कर नहीं बेलना है, बस हल्के हाथ से ही इस पर बेलन चलाना है। और इसी तरीके से हम सभी टुकड़ों पर बेलन चला करके रख लेंगे। तो ये बहुत ही आसान सी रेसिपी है इस तरीके से खस्ता नमकीन बनाने की, पर बहुत ही गज़ब का ये चटपटा, बहुत ही खस्ता सा नमकीन बनता है। तो पूरी रेसिपी को सही समझने के लिए आप पूरी वीडियो ज़रूर देखिए। तो कर लिया है हमने सभी नमकीन को इस तरीके से तैयार। अब कढ़ाई में ऑयल को गर्म करके डाल देते हैं ये सारा नमकीन, पर ऑयल आपका बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, बिल्कुल मीडियम सा गर्म हो ऑयल तभी हमें इसमें डाल देना है ये नमकीन। और मीडियम लो फ्लेम पर ही हमें इसे तलना है, हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी नहीं तलना है, नहीं तो ये ऊपर ऊपर से जल जाएगी और अंदर तक सही से खस्ता नहीं बनेगी। तो मीडियम लो फ्लेम पर इसे धीरे धीरे पाँच से सात मिनट तक हल्का सुनहरा होने तक हमें तल लेना है। तो जितना आप इसे मीडियम आंच पर तलेंगे उतना ये धीरे धीरे से सुनहरा कलर का होता जाएगा और उतना ही ज़्यादा खस्ता भी बनेगा। और हमने जो इसमें मसाले डाले हैं वो इसे एकदम चटपटा सा फ्लेवर देते हैं। तो बहुत ही झटपट से, बहुत ही आसानी से बनती है, एकदम खस्ता, एकदम चटपटी सी ये नमकीन, जिसे आप महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। पर ये इतनी टेस्टी बनती है कि महीनों तक चलेगी ही नहीं, बहुत ही झटपट से ख़त्म भी हो जाती है। तो हो चुकी है रेडी हमारी ये नमकीन, निकाल लेते हैं इसे प्लेट में और इसी तरीके से हम पूरी नमकीन अपनी बना लेंगे। तो जब भी कभी नमकीन खाने का मन हो इस तरीके से बना करके रखिए, गर्मा गर्म चाय बनाइए और चाय के साथ ये स्नैक्स, इसका स्वाद और भी ज़्यादा दुगना हो जाता है। तो एक एक परत खुल करके आई है इस नमकीन की और बहुत ही अच्छे से, बहुत ही खस्ता से ये बन करके रेडी हुई है। मैं इस तरीके से चाकू से कर रही हूँ तो ये बहुत ही खस्ता सा इसका आवाज़ है और मैं तोड़ करके भी दिखा देती हूँ, एकदम चूर चूर सा हो जाता है ये बिल्कुल एक बार में ही। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को कीजिए लाइक और शेयर और चैनल को कीजिए सब्सक्राइब रोज़ नई रेसिपी के लिए।